यो व्हाट्स अप गाइस, कैसे हो आप सभी लोग? Welcome back to another video. तो आज की इस वीडियो में हम दोबारा से खेलने जा रहे हैं car for sale simulator. तो पिछले एपिसोड में हमने काफी कबाड़ा कार खरीदी थी जिसको बेच के हमने काफी अच्छा प्रॉफिट भी कमा लिया था। तो आज भी हम एक न्यू कार लाने वाले हैं जिसको बेचकर हम काफी तगड़ी अर्निंग करने वाले हैं और उसके बाद हम लाने वाले हैं एक सुपर कार अपनी डीलरशिप के अंदर। तो गाइस ये है मेरी एक छोटी सी डीलरशिप जिसको हमें बहुत जल्दी अपग्रेड करना है, लेकिन अपग्रेड करने के लिए इसमें काम करना पड़ेगा, कार्स लानी पड़ेगी और उन्हें बेच के काफी तगड़ी अर्निंग भी करनी पड़ेगी। तो पहले हम चलते हैं कार देखने के लिए और देखते हैं हमें कहां पे सबसे अच्छी कार मिलने वाली है। और आज का हमारा बजट है चौदह हजार डॉलर। चलो यार चलते हैं सीधा car market. All right guys, तो फाइनली हम पहुंच चुके हैं कार मार्केट और यहां से हम खरीदने वाले हैं चौदह हजार डॉलर के अंदर एक प्यारी सी कार जिसको बेचकर हम काफी तगड़ा प्रॉफिट भी करने वाले हैं। अबे यार सारी की सारी गाड़ी यहाँ पे व्हाइट कलर की खड़ी हुई है, मुझे लगता है आज सारे के सारे व्हाइट कलर की गाड़ी लेके आए हुए हैं, कुछ स्पेशल डे है। चलो यार इनसे बात करते हैं और देखते हैं कि हमारे बजट के अंदर हमें कौन सी वाली गाड़ी मिलने वाली है। तो यार यहाँ पे ज़्यादातर गाड़ी जो है वो एक जैसी है, मुझे लगता है जो अगला अपग्रेड आएगा उसके अंदर हमें अलग अलग कार्स देखने को मिल जाएंगी। इस वाले अपग्रेड के अंदर जो सारी कार्स हैं वो काफी हद तक सिमिलर है। चलो यार इससे जाके बात करते हैं भाई ये अपनी गाड़ी कितने में देने वाला है। चलो पहले इससे बात करते हैं कि ये अपनी कार कितने में बेच रहा है। ओह भाई साहब तेरह हजार दो सौ डॉलर मेरे बजट के अंदर है, लेकिन फिर भी मैं ये गाड़ी नहीं खरीदने वाला क्योंकि इतनी महंगी गाड़ी अगर शुरू में खरीदूंगा ना तो आगे जाके मेरी डीलरशिप डूबने वाली है। चलो किसी और से बात कर देखते हैं, क्या पता कोई सस्ती सी गाड़ी मिल जाए। तो चलो यार इससे बात करके देखते हैं कि ये वाली कार हमें कितने की पड़ने वाली है। ओह भाई साहब इस वाली गाड़ी का रेट भी काफी ज्यादा हाई है, ये हमें ग्यारह हजार के आसपास पड़ने वाली है, लेकिन मैं भी इसे रिफ्यूज करने वाला हूँ क्योंकि मैं सोच रहा हूँ एक सस्ती सी कार खरीद के उसे काफी हाई रेट पे बेचने का। अब इससे बात करके देखते हैं, हाँ भाई क्या पता ये वाली कार हमें सस्ती पड़ जाए। भाई इसका रेट तो उससे भी ज्यादा है, बारह हजार। अबे लूटने के लिए खड़ा है क्या? मुझे नहीं लगता आज कोई सस्ती सी गाड़ी मिलेगी यार। तू और बता दे रेट क्या है। ओह पांच हजार डॉलर। तो भाई फाइनली मैं ये वाली गाड़ी खरीदने वाला हूँ, ये मेरे बजट के बिल्कुल अंदर है और मैं इसे बेच के काफी ज्यादा प्रॉफिट भी कमा सकता हूँ। ऑल राइट गाइस, फाइनली मैंने वाली कार परचेज कर ली है। अब बारी है इसे लेके जाने की अपनी डीलरशिप पे। तो देखो यार मैं सोचकर तो ये आया था कि मेरे बजट के अंदर मुझे काफी सारी गाड़ी मिल जाएंगी, लेकिन ये गाड़ी भी काफी ज्यादा मुश्किल से मिली है। अब इसको लेकर चलते हैं डीलरशिप पे, थोड़ी सी मॉडिफाई कराएंगे, थोड़ी बहुत रिपेयरिंग कराने के बाद इसको भी हम बेचने वाले हैं। तो भाई पहले लेकर चलते हैं इस गाड़ी को अपनी डीलरशिप पे। तो भाई हम पहुंचने वाले हैं। ओह भाई साहब सामने कस्टमर खड़ा है, लगता है हमने जो पिछली वाली कार बेची थी उसे देखकर काफी सारे कस्टमर्स हमारी डीलरशिप पे आने लगे हैं। अब जल्दी से इस गाड़ी को अंदर पार्क कर देते हैं और फिर हम बात करेंगे इस कस्टमर से। तो लो भाई हमारी जो गाड़ी यहाँ पर पार्क हो चुकी है, हमारी डीलरशिप भी बहुत ज्यादा छोटी है, लेकिन देखते ही देखते हम इसे काफी ज्यादा अपग्रेड करने वाले हैं। जल्दी से गाड़ी को बंद कर देते हैं, बाहर निकलते हैं और चलते हैं अपनी डीलरशिप के अंदर, देखते हैं इस वाले कस्टमर को क्या चाहिए। तो भाई गाड़ी तो इसकी काफी ज्यादा मस्त लग रही है, मुझे लगता है अगली बार मुझे ऐसी गाड़ी खरीदनी चाहिए क्योंकि यार ये वाली गाड़ी अगर लेंगे तो काफी तगड़ा मोटा प्रॉफिट कमा सकते हैं। अबे भाई मैं तो भूल गया अंदर कस्टमर खड़ा है, भाई जल्दी चलते हैं। आया सर एक मिनट, अबे यहाँ नहीं रुकना, अंदर चलना है, वरना भाई नाराज होकर भाग गया ना तो ये वाली डील भी अपने हाथ से जाने वाली है। हो भाई साहब तो ये वाला कस्टमर अपनी गाड़ी बेचने आया जो कि बेचेगा साढ़े उन्नीस हजार में। इतना बजट तो अपना है नहीं भाई, सीधा रिफ्यूज मारते हैं, अपनी वाली गाड़ी का प्राइस सेट करते हैं, हम इसे कितने में लेके आए थे और कितने में बेचना है, जल्दी से भाई इसे कर लेते हैं सेट। तो इस वाली गाड़ी को बेचने से पहले मैं सोच रहा हूँ एक बार इसे रिपेयर करा लेते हैं, क्योंकि रिपेयर कराने के बाद जो गाड़ी के प्राइस होते हैं वो काफी ज्यादा बढ़ जाते हैं और प्रॉफिट भी काफी ज्यादा डबल हो जाता है। जल्दी से लेकर चलते हैं इस गाड़ी को रिपेयर शॉप पे, वहां थोड़ा रिपेयर कराएंगे, उसके बाद इस गाड़ी को रखेंगे सेल पे और देखेंगे यार इससे हमें कितना प्रॉफिट होने वाला है। तो फाइनली गाइस हम पहुंचने वाले हैं कार रिपेयरिंग शॉप पे। तो भाई ये रही शॉप जो कि हमारे डीलरशिप के काफी ज्यादा पास है। अब जल्दी से गाड़ी अंदर लेके चलते हैं और देखते हैं भाई इस पे कितना मोटा खर्चा यहाँ पे बैठने वाला है। चलो यार इससे बात करके देखते हैं। हाँ भाई जल्दी से इस गाड़ी को रिपेयर कर दो, क्योंकि हमें इस गाड़ी को बेच के काफी मोटा पैसा भी कमाना है। तो यहाँ पे हमारे लगने वाले हैं पंद्रह सौ डॉलर। तो कोई बात नहीं यार, जहाँ पे इतनी महंगी गाड़ी खरीद ली वहाँ पे पंद्रह सौ डॉलर और लगा देंगे और कुछ देर बाद हमारी जो गाड़ी है वो पुरानी से एकदम नई जैसी हो जाएगी। थोड़ा वेट कर लेते हैं। ऑल राइट गाइस, तो देख सकते हो हमारी गाड़ी बिल्कुल चमचमाती नहीं हो गई है। अब हमें इस गाड़ी को लेकर चलना है अपनी डीलरशिप पे और वहां पे जाके इसका काफी तगड़ा प्राइस सेट करना है। तो चलो यार इस गाड़ी को लेकर चलते हैं, लेकिन इस बार काफी बचाकर चलाना पड़ेगा क्योंकि थोड़ा सा भी डेंट आया तो यार उसका खर्चा भी मुझे ही भरना पड़ेगा। तो चलो गाइस जल्दी से लेकर चलते हैं इस गाड़ी को अपनी डीलरशिप पे, जो कि बिल्कुल पास में ही है। तो गाइस लास्ट टाइम जो मैंने गाड़ी खरीदी थी ना, उसके अंदर मुझे काफी तगड़ा प्रॉफिट हो गया था। ओह वेट वेट वेट, मुझे लगता है कस्टमर आया है। भाई जल्दी से चलते हैं अपनी गाड़ी को लेकर डीलरशिप के अंदर और बात करते हैं इस वाले कस्टमर से। भाई इसको भगाना नहीं है और देखते हैं ये गाड़ी खरीदने आया है या फिर बेचने आया है। जल्दी से गाड़ी को यहाँ पे पार्क करते हैं और चलते हैं अपनी छोटी सी डीलरशिप के अंदर। भाई इस वाले बंदे की गाड़ी भी काफी ज्यादा कमाल की है, देखने में मुझे फॉक्सवैगन लग रही है, बाकी लोगो छुपाया हुआ है। भाई इसकी देखो सनरूफ खुली हुई है। भाई ऐसी गाड़ी अपनी डीलरशिप के अंदर लानी है और उनको बेचना है, क्योंकि ऐसी गाड़ी से हमें काफी अच्छा प्रॉफिट हो सकता है। तो भाई ये रहा बंदा, चलो इससे बात करते हैं। हेलो भाई साहब, अरे अंदर क्या कर रहे हो भाई, बाहर खड़ा हूं मैं। तो भाई ये वाला बंदा अपनी गाड़ी को तीस हजार डॉलर के अंदर बेचने आया है। अबे पागल है, इतना तुम्हारा खुद का बजट नहीं है, तेरी गाड़ी बाद में खरीदेंगे, पहले अपनी वाली गाड़ी को सेल पे लगाते हैं और इससे प्रॉफिट कमाते हैं। जल्दी चलते हैं अपनी डीलरशिप के अंदर और इस वाली गाड़ी का जो है प्राइस वो सेट करते हैं। चलो यार देखते हैं कि हमने ये वाली गाड़ी कितने की खरीदी थी। तो हमें ये गाड़ी पड़ी थी पाँच हज़ार एक सौ सोलह डॉलर में। तो इसका प्राइस हम सेट करते हैं। तो यहाँ पे हम कम से कम रखने वाले हैं यहाँ पे दस हज़ार डॉलर, क्योंकि भाई कुछ तो प्रॉफिट हमें भी चाहिए। जल्दी से इसे सेल पे लगा देते हैं। तो फाइनली गाइस हमारी गाड़ी जो है सेल पे लग चुकी है। अब देखते हैं कौन कौन कस्टमर्स आके हमारी गाड़ी को देखते हैं। यार आज मैं थोड़ा थक चुका हूँ, सोच रहा हूँ थोड़ी देर सो लेता हूँ, तब तक कस्टमर्स भी आ जाएंगे। तो ये रहा मेरा सोफा, थोड़ी देर सुस्ता लेते हैं। ऑल राइट गाइस, तो यहाँ मेरी नींद जो है वो पूरी हो चुकी है, कहीं मैं लेट तो नहीं हो गया। चलो बाहर जाकर देखते हैं कौन कौन आया है इस गाड़ी को खरीदने के लिए। ओह यार एक भी कस्टमर नहीं आया गाड़ी खरीदने के लिए। मुझे लगा नहीं था कि मेरे साथ कुछ ऐसा होने वाला है। लास्ट वाली गाड़ी हमने काफी अच्छे प्रॉफिट पे तो बेच दी थी, लेकिन यार मुझे नहीं लगता ये वाली गाड़ी बिकने वाली है। तो इस वाली गाड़ी को हम बेचने वाले हैं नेक्स्ट एपिसोड में। बाकी अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। बाकी मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए गुड बाय।